नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. मैं हूं आपके साथ आभा। पेश है इस वक्त की खास खबर। राम रहीम को कोर्ट से राहत, लेकिन जेल से आजादी नहीं। पंचकूला सीबीआई कोर्ट ने दी जमानत। रेप केस में पंचकूला जेल में बंद डेरा सच्चा सौदा के मुखिया गुरमीत राम रहीम को एक मामले में शुक्रवार को राहत मिल गई। सीबीआई की पंचकुला कोर्ट ने राम रहीम को बेल दी है। ये जमानत उन्हें डेरा सच्चा सौदा में 400 साधुओं को नपुंसक बनाए जाने के मामले में मिली है। सीबीआई जज जगदीप सिंह की कोर्ट में शुक्रवार को इस मामले की सुनवाई हुई। मामला था गुरमीत राम रहीम के अस्पताल में 400 से अधिक साधुओं को नपुंसक बनाए जाने का। अदालत ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद आखिरकार इस मामले में राम रहीम को जमानत दे दी। हालांकि जमानत मिल जाने के बाद भी बाबा राम रहीम जेल में ही रहेगा। आपको बता दें कि डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख गुरमीत राम रहीम दो साध्वियों के साथ बलात्कार मामले में दोषी करार दिए गए थे, जिसके चलते उसे 20 साल की सजा सुनाई गई थी। सिर्फ यही नहीं, उन पर एक से एक संगीन मामले हैं। रेप के आरोप में वो सजा काट रहे हैं, लेकिन 400 से ज्यादा साधुओं को नपुंसक बनाने के मामले में उन्हें सीबीआई कोर्ट ने बड़ी राहत दी है। आपको ये भी बता दें कि गुरमीत राम रहीम और उनके साथियों के खिलाफ आईपीसी की अलग-अलग धाराओं के तहत आरोप तय किए गए थे। हरियाणा के ही रहने वाले एक शख्स ने राम रहीम पर आरोप लगाते हुए याचिका दर्ज की थी, जिसमें कहा गया था कि वह साधुओं को ईश्वर दर्शन कराने की बात करते थे, लेकिन उसके लिए साधुओं के सामने नपुंसक बनने की शर्त रखी जाती थी। ज्यादातर साधुओं ने ईश्वर दर्शन के लालच में नपुंसक बनने के लिए खुद को समर्पित कर दिया।
फिलहाल खास खबर में इतना ही। अपने आसपास की और भी ताज़ा तरीन खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।